Hello all, welcome back to our channel Commerce Concept Building Hub. कैसे हैं आप सब? आई होप आप सब एकदम अच्छे होंगे, एकदम बढ़िया होंगे। आप सबकी पढ़ाई भी काफ़ी अच्छी चल रही होगी। तो जैसे कि आप सब जानते हैं, आजकल मैं आपको मार्केटिंग का Product Pricing वाला चैप्टर करवा रही हूँ। तो कल को हमारा एक टॉपिक बच रहा था नेगोशिएटेड प्राइसिंग, वो मैंने कल की क्लास में आपको समझा दिया था। आई होप आपने वाली क्लास देखी हो। तो आज हम एक दूसरा टॉपिक स्टार्ट कर रहे हैं Product Pricing में ही, जो है Retail Price and Resale Price। वैसे तो ये Resale Price मेंटेनेंस एक टॉपिक है, लेकिन इसमें मैं आपको पढ़ाने वाली हूँ Retail Price और Resale Price का डिफरेंस क्या होता है। ज़्यादातर बच्चे कंफ्यूज होते हैं कि Retail Price और Resale Price दोनों सेम है, लेकिन सेम नहीं होते हैं, इनमें डिफरेंस होता है। तो पहले हम ये देखते हैं कि Retail Price और Resale Price बेसिकली होता क्या है। Retail Price and Resale Price, I hope आपको क्लियरली ये दोनों चीजें यहाँ पे दिख रही हों। देखिए बहुत ही सिंपल सा है। Retail Price वो प्राइस होता है जो कि सेट करता है एक रिटेलर, जो कि कौन सेट करता है? सेट बाय रिटेलर्स। अब देखिए रिटेलर्स कौन होते हैं? जो डायरेक्टली कस्टमर को सामान बेचते हैं। और जो ये रिटेलर्स होते हैं ये कम स्टॉक मेंटेन करते हैं अपने पास, क्योंकि होलसेलर क्या होते हैं? होलसेलर वो लोग होते हैं जो पूरा एक स्टॉक मेंटेन करते हैं, ठीक है। और रिटेलर कौन लोग होते हैं? रिटेलर वो लोग होते हैं जो डायरेक्टली कस्टमर को गुड, गुड्स बेचते हैं और इनके पास जो क्वांटिटी जो स्टॉक ये मेंटेन करते हैं वो थोड़ा कम होता है एज कंपेयर टू होलसेलर। तो यहाँ पे जो रिटेल, Retail Price है, ये जो प्राइस होते हैं सेट करते हैं रिटेलर्स। रिटेलर अपने हिसाब से, अपने प्रॉफिट मार्जिन के हिसाब से अपने प्राइस को कम ज़्यादा कर सकते हैं, ठीक है। तो देखो एक तो होता है कॉस्ट प्लस एक्सपेंसेस। ये जो प्राइस सेट करते हैं, जब मैंने आपको प्राइस का चैप्टर, ये Product Pricing मैंने आपको पढ़ाना स्टार्ट किया था, तभी मैंने आपको बताया था जो प्रोडक्ट का जो प्राइस होता है वो बहुत सारी चीज़ों को मिला के ऐड करके डिसाइड किया जाता है। तो कॉस्ट है, एक्सपेंसेस है, प्लस यहाँ पे प्रॉफिट मार्जिन। प्रॉफिट मार्जिन जितना भी रिटेलर अपना प्रॉफिट मार्जिन लेना चाहता है वो ले भी सकता है, ठीक है। वो यहाँ पे कम भी कर सकता है, कभी प्रॉफिट मार्जिन कभी ज़्यादा भी कर सकता है। तो अगर हम शॉर्ट में बात करें तो शॉर्ट में ये है, Retail Price की कहानी यही है कि ये सेट करता है रिटेलर अपने हिसाब से, अपने प्रॉफिट मार्जिन के हिसाब से वो यहाँ पे अपने प्रोडक्ट के प्राइस को सेट करता है। और ऐसा होता है। देखिए अब आप कहेंगे कि ऐसे सिचुएशन, ऐसे मार्केट कंडीशन कहाँ एग्जिस्ट करती है करती है। आपने देखा होगा जो कट्टों के जो सामान होते हैं, उन पे कोई ब्रांड नेम या कोई प्राइस वगैरह लिखा हुआ नहीं होता है। तो वो क्या करते हैं, जो ये जो परचून की दुकान आप बोल सकते हैं, जो किराने की जो दुकानें होते हैं, यहाँ पे तो जो रिटेलर्स हैं, जो उनके शॉप ऑनर हैं, वो लोग क्या करते हैं, अपने हिसाब से प्राइस को सेट करते हैं। जैसे आया उनके पास चावल का कट्टा, कोई ब्रांड नेम कुछ नहीं है, लोकल है वो, ठीक है ना, प्राइस लिखा हुआ है, तो वो अपने हिसाब से यहाँ पे प्राइस एडजस्ट करेंगे, ठीक है। लेकिन दूसरी सिचुएशन, दूसरी मार्केट कंडीशन एक ऐसी आती है जिसमें जो रिटेलर होता है, रिटेलर प्लस होलसेलर, जितने भी रीसेलर्स हैं, रीसेलर्स का मतलब क्या होता है, रीसेलर का मतलब ये होता है जब मैन्युफैक्चरर ने गुड बनाया तो वो आगे दे रहा है होलसेलर को, डीलर्स को, रिटेलर्स को कि तुम आगे जाके इसको बेचो, मतलब रीसेल करो। पहले तो मैन्युफैक्चरर ने होलसेलर रिटेलर्स पर को सेल किया, अब जब होलसेलर रिटेलर आगे उसको सेल करते हैं, मतलब वो रीसेल करते हैं, उसको हम बोलते हैं रीसेल। रीसेल, ठीक है। रीसेल का मतलब यही होता है दोबारा से उसको सेल करना। रिटेलर ने मैन्युफैक्चरर से गुड परचेज किया, ठीक है, अब वो रिटेलर आगे बेच रहा है। होलसेलर ने मैन्युफैक्चरर से गुड परचेज किया, अब वो परचेज करने के बाद उसको आगे बेच रहा है, तो इसका मतलब होता है रीसेल। और Resale Price क्या होता है? Resale Price वो प्राइस होता है जो कि मैन्युफैक्चरर सेट करता है। ध्यान से सुनना, इसमें यही एक डिफरेंस है। ये मैन्युफैक्चरर सेट करता है, मैन्युफैक्चरर जो होता है वो सेट करता है यहाँ पे प्राइस, और जितने भी रीसेलर्स हैं, चाहे वो मैन्युफैक्चरर, चाहे वो डीलर, चाहे वो रिटेलर हो, कोई भी उस प्राइस को के साथ छेड़खानी नहीं कर सकता। जो प्राइस मैन्युफैक्चरर ने सेट कर दिया है उसी पे वो गुड सोल्ड होगा। ना आप ये प्राइस कम कर सकते हो, ना आप ये प्राइस बढ़ा सकते हो, चाहे आप रिटेलर हो, चाहे मैन्युफैक्चरर हो, चाहे आप डीलर हो, कितने भी रीसेलर क्यों ना हो बीच में, आप प्राइस के साथ छेड़खानी नहीं कर सकते हो। जो यहाँ पे मैन्युफैक्चरर ने प्राइस सेट कर दिया है वो ही आपको अपना प्राइस रख के प्रोडक्ट को बेचना है, ठीक है। I hope आपको Retail Price और Resale Price में फर्क समझ में आ गया हो। और जो टॉपिक है, जो हमारा टॉपिक है वो यही है, Resale Price maintenance. Resale Price क्या होता है वो मैंने आपको बता दिया है। Resale Price maintenance को हम RPM भी बोलते हैं। बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक है, बच्चे काफी कंफ्यूज होते हैं कि RPM है क्या। RPM कुछ नहीं है, आपको Resale Price पता है, वही चीज RPM है और कुछ नहीं है RPM। Resale Price maintenance, maintenance का मतलब क्या होता है? किसी चीज को मेंटेन करके रखना। Resale Price maintenance, यही हाँ RPM Resale Price Maintenance. कभी कभार हम लिखते लिखते भी ना स्पेलिंग भूल जाते हैं। हाँ, जिसको हम बोलते हैं RPM। RPM इसकी एक स्टैंडर्ड शॉर्ट फॉर्म है। मैं आपको पहले बता देती हूँ, जब भी मैं कोई शॉर्ट फॉर्म लिखती हूँ तो मैं आपको बता देती हूँ ये स्टैंडर्ड नहीं है, ये स्टैंडर्ड है। लेकिन RPM is the standard short form of Resale Price Maintenance, ठीक है। तब Resale Price क्या होता है वो मैंने आपको बता दिया है। अब Resale Price Maintenance क्या होता है सुनिए। मेंटेनेंस एक यहाँ पे वर्ड ऐड हो गया है, वैसे वही मतलब है। Resale Price Maintenance एक पॉलिसी है, एक तरह से हम बोले एक पॉलिसी है जो आज के टाइम पे सब कंपनी इसको फॉलो करती है। ये एक पॉलिसी है जो कि अडॉप्ट करती है आजकल ज्यादातर कंपनी, अडॉप्टेड बाय फर्म्स या कंपनी भी आप लिख सकते हैं। बहुत सारी ज्यादातर कंपनी यही वाली पॉलिसी अपनी चलाती है। कौन सी? RPM, Resale Price Maintenance। इसमें वही बात होती है, ये ऐसी पॉलिसी है जहाँ पे हम कस्टमर के साथ कोई धोखाधड़ी नहीं करते हैं। क्यों नहीं करेंगे हम कस्टमर के साथ धोखाधड़ी? क्योंकि यहाँ पे जो मैन्युफैक्चरर है उसने एक प्राइस सेट कर दिया है, तो कोई भी होलसेलर, कोई भी रिटेलर उस प्राइस को चेंज नहीं कर सकता, ना वो ज़्यादा प्राइस से बेच सकता है ना वो कम कर सकता है, कोई प्राइस में वो भेदभाव नहीं कर सकता है। कस्टमर के साथ भी यहाँ पे इनजस्टिस नहीं होगा। मैन्युफैक्चरर ने सौ रुपये का प्रोडक्ट डिसाइड किया है तो सब जगह वो सौ रुपये का ही बिकेगा। कोई ऐसा नहीं होगा कि तुम यहाँ, यहाँ पे, अ, उसको पचास का बेच रहे हो, पचास का तो वो जब बेचेगा जब कोई उसका रिश्तेदार होगा, वरना सब ज़्यादा ही बेचते हैं। कोई दो सौ का ही बेच सकता है, कोई डेढ़ सौ का ही बेच सकता है। ये वाली सिचुएशन यहाँ पे नहीं होगी। इन शॉर्ट यहाँ पे हम कस्टमर के साथ जस्टिस करते हैं, यहाँ पे हम इक्वालिटी रखते हैं प्राइस में। यहाँ पे इक्वालिटी रखी जाती है प्राइस में। क्यों रखी जाती है? क्योंकि ये एक ऐसी पॉलिसी है जहां पे हम अपने प्राइस को मेंटेन करके चलते हैं, ठीक है। तो ध्यान से सुनिए, पहले मैं आपको एक बार Retail Price का भी बता देती हूँ, फिर RPM भी बता देती हूँ, पढ़ के मैं आपको बता रही हूँ। Retail Price is that price at which retailer से the sales the product to his customer. Retail Price एक ऐसा प्राइस है जिस प्राइस पे जो रिटेलर वो कस्टमर को अपने प्रोडक्ट बेचता है। Usually the retailer sell his price on the basis of cost plus expenses plus profit margin. वही मैंने आपको अभी बात बताई, जो रिटेलर्स हैं वो खुद से प्राइस डिसाइड करते हैं। कैसे वो प्राइस डिसाइड करते हैं? Cost plus expensive plus profit margin. By reducing or increasing his own profit margin, retailer is free to sell the product at any price he deems. यहाँ पे रिटेलर को छूट है, भाई तुम कितना भी प्राइस में कितना भी अप-, अपना प्रॉफिट मार्जिन तुम बढ़ाओ या कम करो, तुम प्राइस को बढ़ाओ या कम करो, तुम्हारी मर्जी है।
ठीक है ना। Whereas resale price maintenance, अब ध्यान से सुनिए, is a policy under which the manufacturer of branded product fixes the price of his product below which his product would not be sold to customers or by sorry sold to customers by wholesalers and retailers. ये कह, ये कहना चाह रहे हैं कि Retail Price Maintenance ऐसी पॉलिसी है, ज्यादातर जो RPM वाली जो पॉलिसी है ज्यादातर ब्रांडेड गुड्स में यहाँ पे फॉलो की जाती है। ये चीज मैं आपको बताना भूल गई थी, ब्रांडेड प्रोडक्ट में ज्यादातर फॉलो की जाती है और इस प्राइस को कोई छेड़छाड़ नहीं कर सकता। देखिए अगर यहाँ पे अमूल का जो दूध है, अमूल का एक लीटर का जो दूध का पैकेट आता है, अगर, अगर वो पचास रुपए का उत्तराखंड में मिल रहा है तो दूसरी जगह भी वही पैकेट एक लीटर का पचास रुपए का मिलेगा, क्योंकि यहाँ पे एक स्टैंडर्ड प्राइस है जो कि मैन्युफैक्चरर ने सेट कर रखा है, कोई भी होलसेलर रिटेलर उसको नहीं कर सकता, मतलब कोई छेड़छाड़ नहीं कर सकता, ठीक है। Resale price maintenance is an, uh, uh, sorry, arrangement like a contract between the manufacturer and the reseller. तो एक तरह से कॉन्ट्रैक्ट होता है between manufacturer and the reseller. Reseller माने तो जितने भी बीच के जो बंदे होते हैं जो आगे प्रोडक्ट को सेल कर रहे हैं कस्टमर को, उनको हम बोलते हैं रिसेलर। जैसे होते हैं दो बेसिक रिसेलर्स जो होते हैं वो होते हैं आपके होलसेलर और रिटेलर्स, ठीक है। तो इनके बीच में कॉन्ट्रैक्ट होता है कि तुम बिल्कुल प्राइस को चेंज नहीं करोगे, ठीक है। The contract normally stipulates a condition that the re-, uh, reseller will have to sell the product at a price fixed by the manufacturer. ये लोग एक ऐसी कंडीशन रखते हैं मैन्युफैक्चरर कि तुम रिसेलर के सामने वो एक ऐसी कंडीशन रखते हैं कि रिसेलर जिससे मतलब वो ये कहते हैं, इन शॉर्ट में मैं आपको बताऊं, वो मैन्युफैक्चरर ये कहते हैं रिसेलर्स को कि तुम यहाँ पे अपने प्राइस, यहाँ पे अपने हिसाब से मेरे प्राइस को चेंज नहीं कर सकते, ये मेरी कंडीशन है, अगर तुमने कुछ भी छेड़छाड़ की तो उसकी पनिशमेंट तुम्हें भुगतनी पड़ेगी, ठीक है। ये ज़्यादातर जो ये RPM प्राइस वाली जो, अ, पॉलिसी होती है ज़्यादातर ब्रांडेड प्रोडक्ट्स में, अ, ये फॉलोअप की जाती है, ठीक है, ज़्यादा इसमें और कुछ है नहीं। तो ये होता है आपका Resale Price Maintenance। I hope आपको ये वाला, अ, जो इसका जो बेसिक कंसेप्ट है वो क्लियर हुआ हो। इसकी एडवांटेजेस और इसके क्रिटिसिज्म वो मैं आपको कल की क्लास में करवाऊंगी। इसको क्रिटिसाइज भी काफ़ी जनों ने इसको कर रखा है RPM को। मैं आपको बताती हूँ, स्टार्टिंग से मैं आपको बताती हूँ, कोई भी एक टॉपिक है उसकी नेगेटिव एंड पॉजिटिव साइड दोनों ही होती हैं, तो इस टॉपिक की भी है, तो वो मैं आपको कल को करवाऊंगी। लेकिन आज की क्लास में मैंने आपको ये बताया है Retail Price और Resale Price क्या होता है। कंफ्यूज मत होना, रिटेल और Resale Price में बहुत ज़मीन आसमान का फ़र्क है। वो रिटेलर सेट करता है, मैन्युफैक्चरर सेट करता है, तो यहाँ पे कुछ कंफ्यूज होने की बात है ही नहीं, दोनों टॉपिक डिफरेंट है। और फिर मैंने आपको ये पूरा समझा दिया Retail Price, अ, मतलब Resale Price, अ, मेंटेनेंस क्या होता है, इसके एडवांटेज डिसएडवांटेज वो मैं आपको कल की क्लास में करवाऊंगी। तो अगर कोई भी डाउट या कंफ्यूजन होता है तो आप आराम से कमेंट सेक्शन में मुझसे पूछ सकते हैं। अब हम मिलेंगे कल की क्लास में, तब तक के लिए बाय।